Hey everyone, welcome to Sarkaari Hut once again. तो इस वीडियो में जो है मैं आप सभी के साथ एक इंपॉर्टेंट अपडेट शेयर करने वाला हूं जो कि jipmer bsc nursing and paramedical courses admission 2023 के रिगार्डिंग रहने वाला है। ठीक है, तो आप सभी को काफी टाइम से इसका वेट था कि इसका जो कोई नोटिफिकेशन, ऑफिशियल नोटिफिकेशन वो कब तक आएगा। सभी ने अपना फॉर्म जो है फिफ्थ ऑफ सितंबर तक फिल कर लिया था। ठीक है, तो जिपमर में आपको पता है जो बीएससी नर्सिंग है और जो बीएससी पैरामेडिकल कोर्स है या जो एलाइड हेल्थ कोर्सेज हैं उसमें एडमिशन के लिए आपका नीट स्कोर जो है वो लगना था। ठीक है, तो नीट स्कोर के बेसिस पर यहाँ एडमिशन होना था। तो किसी, जिस किसी कैंडिडेट ने भी रजिस्ट्रेशन किया था तो वो ये वीडियो जो है पूरा देख लें। इसके बाद जो आपने रजिस्ट्रेशन कर दिया है, अब इसके बाद जो है आपकी मेरिट लिस्ट आ चुकी है। ठीक है, तो उस मेरिट लिस्ट में क्या-क्या चीजें दी गई हैं उससे हम क्या कंक्लूजन निकाल सकते हैं और आगे का जो प्रोसेस है वो किस तरीके से होगा वो हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा एंड तक देख लेना सो that आपको कोई भी प्रॉब्लम फ्यूचर में ना हो। ठीक है, तो यहां पर सबसे पहले हम शेड्यूल की बात करते हैं। तो आपको पता है क्लोजिंग डेट जो थी इसके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की वो फिफ्थ ऑफ सितंबर थी एंड उसके बाद का जो शेड्यूल है वो कुछ इस तरीके से यहाँ पर इन्होंने मेंशन किया था। तो ये आप देख सकते हो थर्ड वाला जो पॉइंट इसमें लिखा है expected date of publication of eligible list in website. ठीक है, तो वेबसाइट पर जो आपकी एलिजिबल लिस्ट या फिर जो मेरिट लिस्ट आनी थी वो आपकी 16 सितंबर तक आनी थी। तो कल रात जो है लगभग 7-8 बजे के आसपास जो है ये मेरिट लिस्ट वेबसाइट पे अपलोड हो चुकी है। अभी हम उसके बारे में भी देखेंगे आगे सारी इन्फॉर्मेशन। तो कल जो है ऑन टाइम सारी चीजें चल रही हैं। 16 सितंबर को जो है ये आपकी जो मेरिट लिस्ट है वो अपलोड कर दी गई है। अब इसके बाद का जो प्रोसेस है, ठीक है, वो है आपका काउंसलिंग एंड एडमिशन। ये होगा आपका tentatively in the fourth week of September. तो डेट्स जो है अभी बाद में आएंगी, डेट्स जब वेबसाइट पे आएंगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। तो चैनल पर अगर आप न्यू हो तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना एंड बेल आइकन को प्रेस कर लेना। ठीक है, तो फोर्थ फोर्थ वीक ऑफ सितंबर का मतलब है कि ये जो डेट है लगभग लगभग आपकी 20 के आसपास आएगी, या ट्वेंटी, ट्वेंटी से 25 के बीच में आ जाएगी। तो 20 से 25 सितंबर के बीच में जो है आपकी ऑफिशियल डेट्स आ जाएंगी काउंसलिंग की। ठीक है, तो यहां मैं आपको पहले एक चीज बता दूं कि काउंसलिंग के लिए जो है आपको जिपमर, पौंडीचेरी या पुडुचेरी जाना होगा। ठीक है, तो यहां पर आप देख सकते हो फोर्थ अक्टूबर से आपकी क्लासेस स्टार्ट होंगी। तो फर्स्ट काउंसलिंग जो है आप मान के चल सकते हो कि आपकी 30 सितंबर तक कहीं ना कहीं खत्म हो जाएगी। ठीक है, उसके बाद अगर सीट्स वैकेंट रहती हैं तो सीट्स वैकेंट रहने के बाद जो है फिर सेकेंड राउंड की काउंसलिंग होती है, तो उसके बारे में भी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। ठीक है, तो आपको जो है यहां पर पौंडीचेरी जाना पड़ेगा। और यहां पर मैं आपको दिखा देता हूं वो जो लाइन इन्होंने लिखी है, ये लिखा है काउंसलिंग एंड एडमिशन प्रोसेस। तो counselling for admission to BSc courses will held in person at JIPMER, यानी कि पर्सनली आपको वहां पर फिजिकली खुद से जाना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि आपके पेरेंट्स चले जाएं तो आपका काम हो जाएगा। ठीक है, जिसने अपना, जिसका भी फॉर्म फिल किया गया है उस कैंडिडेट का जाना कंपलसरी होगा अगर उसे आगे के काउंसलिंग और एडमिशन प्रोसेस में पार्टिसिपेट करना है। ठीक है, तो आप अकेले भी जा सकते हो, अपने पेरेंट्स के साथ भी जा सकते हो, जैसे आपको सही लगे वैसे आप कर सकते हो, ठीक है। और काउंसलिंग की जो डिटेल है वो मतलब अभी जो है वेबसाइट पर जब आएंगे तब मैं आपको बता दूंगा। एंड इन्होंने ये लिखा है कि candidates on the published eligible list reporting at the counselling venue within the stipulated time, ठीक है। तो अभी जो भी डेट्स आएंगी, देखो डेट्स जो भी आएंगे आपको ज्यादा टाइम नहीं मिलेगा, मतलब तीन चार दिन पहले ही डेट्स रिलीज की जाएगी एंड उसके बाद जो है फिर आपकी काउंसलिंग की रिपोर्टिंग डेट आ जाएगी, उसमें वेन्यू भी आ जाएगा। वेन्यू का मतलब है कि आपका JIPMER में आपको जब बुलाया जाएगा तो वहां का जो भी एड्रेस वगैरह है और जो आपका JIPMER में कौन सा ऑडिटोरियम वगैरह है, कहाँ आपको रिपोर्ट करना है, ये सारी डिटेल्स आपके पास आ जाएंगी, ठीक है। तो अब यहाँ पर बात करते हैं मेरिट लिस्ट की, जो कि आप वेबसाइट से खुद भी डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो ये है जो मैंने अभी स्क्रीन पर खोली है, ये आपकी है ओवरऑल प्रोविजनल रैंक लिस्ट या मेरिट लिस्ट, ठीक है। तो देखो यहां पर इन्होंने क्या किया है, एक तो ओवरऑल मेरिट लिस्ट रिलीज की है और बाकी बहुत सारी और भी मतलब मेरिट लिस्ट रिलीज की है, वो इनकी कैटेगरी वाइज मेरिट लिस्ट है, ठीक है। तो ये आपकी ओवरऑल है जिसमें सभी बच्चों का नाम है जिस जिसने सही से अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट किया था, ठीक है। यहां पर अगर किसी बच्चे का नाम इस लिस्ट में नहीं मिलता है, ठीक है, अगर किसी कैंडिडेट का नाम जो है यहाँ लिस्ट में नहीं होता है तो इसका मतलब है कि आप इनएलिजिबल हो। इनएलिजिबल इन द सेंस कह सकते हो कि या तो आपने रजिस्ट्रेशन सही से नहीं करा होगा या फिर आपने नीट की डिटेल्स आपने सही से फिल नहीं करी होंगी। तो जो भी रीजन होगा वो आपको पता लग जाएगा। कैसे पता लगेगा? आपको JIPMER की वेबसाइट पे जाना है, JIPMER गूगल में सर्च करोगे jipmer dot edu dot in, ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है। तो ऑफिशियल वेबसाइट को जब खोलोगे तो वहां होम पेज पे ही अभी वहां पर मेरिट लिस्ट बीएससी नर्सिंग इस तरीके का एक लिंक आ रहा होगा। उस पर जब आप क्लिक करोगे तो आपका एक न्यू पेज ओपन होगा जिसपे आपकी सारी मेरिट लिस्ट होंगी, ओवरऑल मेरिट लिस्ट, ईडब्ल्यूएस की merit list, SC, ST, OBC, Pondicherry reserve category merit list, तो सारी मेरिट लिस्ट जो है वहां पर आपको वेबसाइट पर मिल जाएंगे। उसी में लास्ट में आप देखोगे एक इन्होंने लिस्ट दी है इनएलिजिबल कैंडिडेट लिस्ट करके, ठीक है। तो अगर आपका नाम इसमें नहीं है तो आप उसमें चेक कर लेना, तो आपने फॉर्म में कुछ ना कुछ गड़बड़ी करी होगी या फिर आपने फॉर्म जो है सही से फिल नहीं किया होगा, इस वजह से हो सकता है कि आपको अपना नाम यहाँ पर ना दिखाई दे, या फिर आपका जो नीट का स्कोर है बहुत ही कम होगा, मान लो पचास साठ नंबर आपके हैं अगर सेवन ट्वेंटी में से, तो हो सकता है इस वजह से आपको इनएलिजिबल कर दिया हो, ठीक है। तो वो आप देख लेना। तो यहां पर जब ऑल इंडिया मेरिट लिस्ट की बात करते हैं, ठीक है, तो यहां पर फर्स्ट रैंक जो है वो जिनका नीट स्कोर है 664, मेरे को समझ नहीं आया कि मतलब 664 कैंडिडेट यहाँ, मतलब 664 मार्क्स जिनके हैं वो इस लिस्ट में क्यों है, ठीक है, because इनको तो कहीं भी ऑल इंडिया कोटा से एमबीबीएस मिल सकता था एंड होपफुली हो सकता है कि मिल भी गया हो अभी सेकेंड राउंड वगैरह में, तो बस हो सकता है ऐसे ही अप्लाई कर दिया हो साइड में, ठीक है। तो यहाँ पर 664 जिनके मार्क्स हैं वो रैंक वन पे हैं, फिर 609 मार्क्स पे जो है वो सेकंड नंबर पे हैं, ठीक है, और उसके बाद 606, 605, उसके बाद 599, फिर 590, 582, इस तरीके से जो है रैंक यहाँ पर आपको मार्क्स जो है नीचे जाते जाते कम होते हुए दिखाई देंगे, ठीक है। तो कंपटीशन अच्छा है इस बार, आ, मतलब क्योंकि देखो इस बार सब काफी ज्यादा कैंडिडेट्स को पता लग गया है इसके बारे में, तो कंपटीशन इस बार जो है काफी अच्छा मेरे को दिख रहा है। लास्ट ईयर जो है इतने नंबर ऑफ कैंडिडेट्स नहीं थे जिनके अच्छे स्कोर्स थे यहाँ पे, तो इस बार जो है काफी ज्यादा इसमें जो है कट ऑफ ऊपर जाने का एक्सपेक्टेड एक्सपेक्टेशन जो है वो हम लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये जैसे आपकी लिस्ट दी है, ये आपकी ओवरऑल लिस्ट हो गई, ठीक है। तो इसमें आपको फर्स्ट जो ये सीरियल नंबर सीरियल नंबर जो लिखा हुआ है, या जो आप यहाँ पर देखो जो इनकी ये जिपमर रैंक लिखी है, ठीक है, वही आपकी रैंक है। तो उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हो, आ, मतलब ये ओवरऑल लिस्ट से ही आप सारी चीजें कंक्लूड कर सकते हो, बाकी लिस्ट आपको देखने की नीड नहीं है। इसी में देखो, आप देखो कि जो जिपमर कैटेगरी रैंक लिखी है, तो इसी में ओबीसी की भी रैंक इन्होंने लिखी है कि ओबीसी रैंक में वन कौन है, ईडब्ल्यूएस में रैंक वन कौन है। तो ईडब्ल्यूएस में जब आप देखो कि रैंक वन कौन है, ये नाइन्थ नंबर पे जो है जिनका नाम अमरजीत कुमार है, फाइव नाइनटीन के मार्क्स हैं और ईडब्ल्यूएस में रैंक वन है इनकी, ठीक है। और ये क्या है, और मेल भी लिखा है इन्होंने, मतलब मेल कैंडिडेट जो है उनकी रैंक वाइज कितने हैं, ठीक है। तो इन्होंने मेल के नीचे जैसे वन टू थ्री लिखा है, मतलब ये सारे मेल कैंडिडेट्स हैं। तो इसी लिस्ट से आप जो है सारी चीजें कंक्लूड कर सकते हो, ठीक है। तो अब यहां पर जो है आ, मतलब ये है कि आ, कितने मार्क्स तक जो है वहां अगर आपको जाना है, रिपोर्टिंग करनी है, तो कहां तक जो है मतलब चांसेस हो सकते हैं यहाँ पे सीट मिलने के, वो हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है, बाद में डिस्कस करेंगे, मतलब मैं एक और वीडियो बनाऊंगा इसके लिए, because मेरे को ये सारा कैलकुलेशन करना पड़ेगा। तो पहली चीज तो आप ये समझ लो कि यहाँ पर देखो जितने कैंडिडेट्स ने अप्लाई करा है और इसमें से लगभग मैं मानता हूं मुश्किल से 50% जो है बच्चे वहां पर रिपोर्टिंग के लिए जाएंगे, ठीक है। वो इसलिए because देखो इसका जो रजिस्ट्रेशन था वो फ्री ऑफ कॉस्ट था, तो हर कोई अप्लाई कर सकता था जिसने नीट का एग्जाम दिया था। दूसरी बात यह है कि पौंडीचेरी आपको जाना है तो हर किसी के लिए पौंडीचेरी ट्रेवल करना हो सकता है कि उसके हाँ, उसके टाउन से जो उसका जो होम टाउन है वहां से जो है पौंडीचेरी काफी दूर हो, तो हर कोई यहाँ पर ट्रेवल करके नहीं जाएगा, because her candidate को ये पता है कि यहाँ पर जो कॉलेज मिलना है या फिर जो सीट मिलनी है वो काफी ज्यादा अनसर्टेन है। मतलब जिनकी रैंक अच्छी है उन्हें तो कंफर्म है कि उन्हें मिलेगा, ठीक है, लेकिन जिनकी रैंक थोड़ी नीचे की तरफ है या मान लो जिनकी रैंक जो है 300 प्लस है, 400 प्लस है, तो उनके चांसेस थोड़े कम है, तो वो कैंडिडेट्स में से काफी ज्यादा कैंडिडेट्स ऐसे होंगे जो रिपोर्ट यहाँ पर नहीं करेंगे, ठीक है। Because Pondicherry जाना is not an easy task अगर आपका घर जो है दूर है या फिर आप नॉर्थ साइड में रहते हो, ठीक है, तो इसलिए इस वजह से यहाँ पर कॉम्पिटिशन कम हो जाएगा। और दूसरी चीज ये भी है कि यहाँ पर जो है आ, मतलब बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे हैं, जैसे मैंने बोला ये 664 मार्क्स पे जो रैंक वन कैंडिडेट है, ठीक है, या 609, ये हो सकता है इन सभी कैंडिडेट्स के कुछ और प्लान्स हो, हो सकता है इनका कुछ ड्रॉप लेने का प्लान बन गया हो, या फिर दूसरी चीज ये है कि इन्होंने एमबीबीएस में अगर सपोज इनको सीट मिल गई और अगर एमबीबीएस में नहीं मिली तो बीडीएस या फिर और किसी कोर्सेज में इन्होंने जो है एनरोल ऑलरेडी कर लिया हो, ठीक है। तो ये जो टॉप रैंकर्स हैं, टॉप रैंकर्स में भी से, में से भी काफी ज्यादा कैंडिडेट जो वो यहाँ से रिमूव हो जाएंगे, ठीक है। तो दूसरा फैक्टर ये भी है। तो लगभग लगभग आप मान के चल सकते हो कि ये जो मतलब पूरे टॉप रैंकर्स होंगे, मतलब जो टॉप सपोज अगर मान लो 1000 कैंडिडेट्स हैं तो उसमें से रिपोर्टिंग करने वाले लगभग 500 के आसपास ही होंगे, ठीक है। मतलब इतने भी नहीं जाते रिपोर्टिंग के लिए, बट मैं आपको बता रहा हूँ लगभग लगभग 50% 60% जाके रिपोर्ट करेंगे। तो इस वजह से कंपटीशन यहाँ पर थोड़ा कम हो जाता है। अब दूसरी चीज मैं आपको बता दूं कि कंपटीशन सिर्फ इन्हीं कैंडिडेट्स के बीच में है जो जिनका नाम जो है लिस्ट में है, बाकी कोई और कैंडिडेट अब आगे कॉम्पीट नहीं कर सकता जिसने रजिस्ट्रेशन नहीं किया था, ठीक है। तो यहां पर जो है पहली चीज तो आपको मैं ये बता दूं कि अगर मान लो आपको अभी तक कहीं पर भी एडमिशन नहीं मिला है एंड आप जो है ड्रॉप लेते लेते थक चुके हो एंड अब और ज्यादा ड्रॉप नहीं लेना चाहते, तो भले ही आपको लगता है कि भाई मेरा कॉलेज मिलना थोड़ा मुश्किल है, अगर आपको खुद से ऐसा एज्यूम कर रहे हो तो फिर भी आप रिपोर्टिंग जरूर कर लेना, because, because यहाँ पर जो किस्मत का कुछ पता नहीं है। मतलब मान लो कि फर्स्ट राउंड में अगर नहीं मिलता तो सेकंड राउंड में काफी ज्यादा अच्छे चांसेस हो जाते हैं, because second round क्या होता है, सेकंड राउंड जो होता है ना काफी ज्यादा साइलेंट नहीं होता है, ये नोटिफिकेशन निकालेंगे एंड 2-3 डेज बाद का जो है रिपोर्टिंग टाइम दे देंगे। तो उसके बारे में ये होता है कि काफी ज्यादा लोगों को तो पता नहीं लग पाता है और काफी ज्यादा लोग क्या है वो राउंड इतना जल्दी हो जाता है, मतलब क्या है फर्स्ट राउंड कंप्लीट होगा, फर्स्ट राउंड कंप्लीट होने के लगभग 1 वीक बाद या 10 डेज बाद जो है वहां पर सेकंड राउंड का नोटिफिकेशन आएगा। तो सेकंड राउंड का नोटिफिकेशन आएगा, ये 2-3 डेज का टाइम देंगे आपको रिपोर्टिंग का कि भाई 2 दिन बाद रिपोर्टिंग है, 3 दिन बाद रिपोर्टिंग है, एंड फिर जो है उस टाइम में पौंडीचेरी, पौंडीचेरी जाना हर किसी के लिए जो है इजी नहीं हो सकता, ठीक है। तो ये है कि इसमें अगर आपने अप्लाई किया है और आपके पास और कोई भी बैकअप ऑप्शन यहां पर नहीं है, ठीक है, और आप जो है फर्दर ड्रॉप नहीं लेना चाहते हो तो यहां पर इसकी जो काउंसलिंग का प्रोसेस चलता रहेगा एंड तक उसमें खड़े रहना, ठीक है। बस ये मेरी आपको एडवाइस मैं आपको दे रहा हूं, because यहां पर अगर आपकी किस्मत अच्छी होगी तो आपको कॉलेज जो है यहां पर जरूर मिल जाएगा। And JIPMER is one of the most renowned institute in India. तो यहां से आप अगर कोई भी चाहे नर्सिंग कोर्स करो या फिर आप मतलब पैरामेडिकल कोर्स करो तो आपका फ्यूचर काफी अच्छा रहने वाला है, ठीक है, because यहाँ पर आपको सीखने को काफी अच्छा मिलेगा, प्रैक्टिस आपकी काफी अच्छी होगी, सारी चीजें काफी, काफी अच्छे से होंगी। एंड फीस आपको पता ही है ना के बराबर है, फीस आपकी बहुत ही कम है, ठीक है। तो उन सब चीजों की तो टेंशन आपको लेनी है, लेनी नहीं है, मतलब बस ये है कि आपको थोड़ा, अगर आपका घर दूर है यहाँ से JIPMER से, तो वो आपको थोड़ा सा मैनेज करना पड़ेगा कि आपको घर से ज्यादा दूर रहना पड़ सकता है। बाकी अगर आपका एडमिशन हो जाता है तो काफी अच्छी बात है, ठीक है। तो जिसके पास कोई भी बैकअप ऑप्शन नहीं है, फर्दर ड्रॉप नहीं लेना चाहता, वो यहाँ पर इस काउंसलिंग में जितने भी इसके राउंड होते हैं, तो पहली चीज तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, हर राउंड के बारे में मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा और जितनी भी डिटेल्स होंगी मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा, और फिर आप जो है आखिरी तक जितने भी राउंड होते हैं उसमें पार्टिसिपेट करते जरूर रहना, ठीक है।
और बाकी अपने जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं उनको प्रिपेयर करके रख लो, लाइक टेंथ के मार्कशीट टेंथ का सर्टिफिकेट, ट्वेल्थ की मार्कशीट ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट, आपका स्टेट का अगर डोमिसाइल है तो वो आप रख लो, और उसके साथ साथ आपका स्कूल का टीसी, सीसी, माइग्रेशन, ये आपके डॉक्यूमेंट्स हो गए, ठीक है। बाकी आपका आधार कार्ड, कुछ फोटोज, ये सारी चीजें हो गई, और बस इतना ही कुछ आपको चाहिए होगा रिपोर्टिंग के टाइम पर, ठीक है। बाकी और कुछ इतना चाहिए नहीं। तो इसमें से अगर कोई भी डॉक्यूमेंट आपका ऐसा है जो आपके पास नहीं है, और बाकी एक और इंपॉर्टेंट कैटेगरी सर्टिफिकेट, ठीक है, तो वो कैटेगरी सर्टिफिकेट भी आप अपना अरेंज करके रखो। और कैटेगरी सर्टिफिकेट मोस्ट प्रोबेबली यहाँ पर जो वो सेंट्रल वाले फॉर्मेट का ही चलेगा, I don't think state वाले फॉर्मेट का यहाँ पर चलेगा, ठीक है। अगर किसी ने एम्स का एग्जाम दिया था तो एम्स में आपको पता होगा जैसे सेंट्रल फॉर्मेट का चलता है, तो उसी टाइप का यहाँ पर जो है कैटेगरी सर्टिफिकेट चलेगा ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के केस में। बाकी और कोई अगर अदर कैटेगरी है जैसे पीएच कैटेगरी हो गया या फिर आपका एससी एसटी कैटेगरी हो गया, तो उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। बट जनरल और ईडब्ल्यूएस वालों को थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा कि उनका जो सर्टिफिकेट है वो सेंट्रल फॉर्मेट में होना चाहिए, ठीक है। तो बस यही कुछ इन्फॉर्मेशन थी। बाकी इसके बारे में और जो इन्फॉर्मेशन है अगर मेरे को टाइम मिल पाता है तो मैं इसके लिए कैलकुलेशन कर लूंगा एंड उससे ये पता लग जाएगा कि लगभग लगभग आप इतने रैंक पर अगर हो या इतने मार्क्स अगर आपके हैं तभी आप जाके वहां पर रिपोर्टिंग करो कैटेगरी वाइज, ठीक है। तो देखता हूं अगर वो कंक्लूजन बनाता हूं मैं तो मैं आपके साथ जरूर शेयर कर दूंगा, ठीक है। बाकी चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लेना एंड बेल आइकन को प्रेस कर लेना, एंड अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी तो प्लीज जरूर लाइक कर देना। Okay, so thank you and have a nice day.